हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए हॉटस्टार पर release the night manager web series लेके आई हूँ। ये Sandeep Modi द्वारा निर्मित और निर्देशित है। ये शो इसी नाम की Amazon Prime वीडियो पर रिलीज John Le Carre के 2016 की अंग्रेजी सीरीज का हिंदी रूपांतरण है। इसकी IMDb rating 8 out of 10 है। इसमें मेन कास्ट Anil Kapoor और Aditya Roy Kapur है। ये वेब सीरीज मेन ड्रग और हथियार पर बेस्ड है। तो बिना किसी देरी के एक्सप्लेनेशन शुरू करती हूँ। इसके फर्स्ट एपिसोड की स्टार्टिंग आदित्य राय कपूर से होती है, जिसमें इसका नाम Shaan Sengupta होता है और अनिल कपूर का शैलेंद्र रुंगटा होता है। शान कैदी के कपड़े पहने हुए बर्फीले पहाड़ों के ऊबड़ खाबड़ रास्तों पर पुलिस की वैन से जा रहा होता है। वह पुलिस के कर्मचारियों से लड़ते और बचते हुए बर्फ के रास्ते से भाग जाता है। यहाँ से कहानी कुछ साल पीछे जाती है, जहाँ 2017 में म्यांमार के रखनी प्रांत के हजारों गांव को जलाना और रोहिंग्या पर जुल्म करना अब चोटी पर होता है। म्यांमार की आर्म फोर्स तात्माओं द्वारा किए जा रही हिंसा के कारण लाखों रोहिंग्या को अपना देश छोड़ पड़ोसी देश बांग्लादेश में शरण लेनी पड़ती है। ये एशिया की सबसे बड़ी रोहिंग्या क्राइसिस होती है। बांग्लादेश में लोगों के अंदर म्यांमार के खिलाफ गुस्सा, विरोध प्रदर्शन और जुलूस के रूप में उबाल रहा होता है। यहाँ बांग्लादेश की राजधानी ढाका के बारे में दिखाया गया है, जहाँ शान द ओरिएंटल पर्ल होटल में Night Manager होता है। शान हर समस्या को शांति से सुलझाता है, मेहमानों की सुरक्षा और आराम का पूरा ख्याल रखता है। इसी दौरान एक बच्ची को दिखाया जाता है जिसका नाम होता है सफीना। वो शान से पूछती है कि अगर किसी को यहाँ से भाग के जाना हो तो कैसे जाए। पहले तो शान समझ नहीं पाता, उसे बस लगता है कि वो एक स्पेशल गेस्ट है। बाद में पता चलता है कि वो फ्रेडी रहमान की तीसरे नंबर की बीवी है। नेट पर सर्च करने से शान को पता चलता है कि वो इंडिया के लखनऊ से और महज चौदह साल की है। फ्रेडी सिर्फ होटल का मालिक नहीं बल्कि अवैध हथियारों का कारोबार करने वाले एक अंतर्राष्ट्रीय गिरोह का सदस्य है। शान अपने सीनियर से इस बात पर डिस्कस करता है कि हमें उसकी मदद करनी चाहिए, तो सीनियर कहता है कि हमें बॉस लोगों की निजी ज़िंदगी में नहीं पड़ना चाहिए। वो अब बच्ची नहीं, फ्रेडी रहमान की बेगम है और ये इंडिया नहीं बांग्लादेश है, यहाँ ये नियम चलता है। सफीना फिर से शान की मदद मांगती है, पर शान को दुखी मन से उसे मना करना पड़ता है कि मैं आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता। वहाँ से जाते हुए सफीना उसका मोबाइल चुरा लेती है। अपना फ़ोन लेने के लिए शान कुछ डेजर्ट्स लेकर सफीना के रूम में बहाने से जाता है, पर तभी फ्रेडी रहमान आ जाता है और शान को बिना अपना फ़ोन लिए वहाँ से जाना पड़ता है। जाते हुए फ्रेडी रहमान को सफीना के करीब आते और उसे सीड्यूस करते हुए देख उसका दिल दहल जाता है। थोड़ी देर बाद सफीना खुद उसका फ़ोन लेकर होटल के रिसेप्शन पर आती है और बहाने से कहती है कि मुझे ये रास्ते में पड़ा मिला। शान जब अपने फ़ोन को चेक करता है तो उसे दो वीडियो मिलते हैं। पहले वीडियो में शफीना बोलती है कि अगर आपको मेरी मदद नहीं करनी तो मत करिए, पर ये वीडियो अपने इंडियन हाई कमीशन को दिखा दीजिएगा तो शायद वो मुझ पर तरस खाकर मेरी मदद कर दे। दूसरे वीडियो में दिखाया जाता है कि फ्रेडी किसी से वीडियो कॉल पर आरडीएक्स और ए के फोर्टी सेवन जैसे हथियारों के बारे में बात कर रहा है।
फिर शान नेट पर रुंगटा कॉरपोरेशन और शैलेंद्र रुंगटा के बारे में सर्च करता है, जहां उसे पता चलता है कि शैलेंद्र रुंगटा एक बड़े शिपिंग बिजनेस का मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ है। यहाँ हमें ये भी पता चलता है कि शान एक एक्स नेवी ऑफिसर होता है। अगले दिन शान अपने दोस्त विक्रम भागवत के पास जाता है, जो कि ढाका में इंडियन हाई कमीशन की पोस्ट पर होता है। उसका वीडियो देखकर कहता है कि इससे तो जंग शुरू हो सकती है। तो शान कहता है कि तुझे जो करना है कर, पर इसमें मेरा नाम नहीं आना चाहिए। इन्फॉर्मर एक लड़की है, बस उसे इंडिया जाना है बिना रोक टोक या परेशानी के। यहाँ से सीन कट होकर इंडिया के न्यू दिल्ली का सीन दिखाया जाता है, जहाँ रॉ ऑफिसर लिपिका को दिखाया जाता है। अपने कलीग दानिश खान को उसी वीडियो में शैलेंद्र रुंगटा की पिक दिखाकर कहती है कि हम जिसके पीछे चार साल से पड़े हैं, आज हमें उसे बेनकाब करने का एक मौका मिला है। वो एक बड़ा इन्फ्लुएंसर बिजनेसमैन नहीं बल्कि मौत का व्यापारी है। न जाने उसने अभी तक कितने मर्डर किए। फिर दोनों डिफेंस भवन मित्तर से मिलने जाते हैं। लिपिका सभी इन्फॉर्मेशन और सबूत बताने के बाद शैलेंद्र रुंगटा के खिलाफ केस फाइल करने को कहती है, पर मित्तर शैलेंद्र रुंगटा को वेल कनेक्टेड और वेल रिस्पेक्टेड बिजनेसमैन कहता है और लिपिका की बातों को इनकम्प्लीट डाटा और हाफ बेक्ड रिसर्च बताता है। बाहर आकर लिपिका उस वीडियो की 24 घंटे के अंदर फॉरेंसिक रिपोर्ट अपने असिस्टेंट सारंग को तैयार करवाने को कहती है। इधर बांग्लादेश में फ्रेडी को पता चल जाता है कि सफीना ने ही उसका वीडियो बनाया था। फ्रेडी जब शैली उर्फ शैलेंद्र रुंगटा से बात करता है कि वो खुद अपनी बीवी को अपने हाथ से मारेगा, तो ये बात शान सुन लेता है और फ्रेडी के रूम में जाने से पहले शफीना को वहाँ से भगा देता है। सफीना को अपने रूम में ना पाकर फ्रेडी पूरे होटल में हाहाकार मचा देता है और शान से भी पंगा हो जाता है। शान फौरन होटल से निकलकर हाई कमीशन विक्रम के घर जाता है और गुस्से में पूछता है कि तुमने वीडियो किसको दी है। विक्रम कहता है कि इंडिया में raw help of Bangladesh desk Lipika Saikia Rao को। तो शान उसी समय लिपिका से बात करता है और कहता है मुझ पर भरोसा कर, जिस इन्फॉर्मर ने वो वीडियो भेजा था अब उसकी जान खतरे में है और वो एक चौदह साल की बच्ची है। लिपिका यह सुनकर शॉक्ड हो जाती है और शान से कहती है कि मैं नेक्स्ट फ्लाइट पकड़कर उसे लेने आ रही हूँ, तुम्हें मुझ पर भरोसा करना होगा क्योंकि एक मैं हूँ जो उसे इंडिया सेफली ला सकती हूँ और तुम्हारा ये जानना ज़रूरी है कि उसे फ्रेडी नहीं बल्कि सैली उर्फ शैलेंद्र रुंगटा से खतरा है, जो कि एक आर्म्स डीलर है। उसका बिजनेस खून खराबा और मौत करना है। पर लिपिका को ढाका जाने के लिए कोई भी नेक्स्ट फ्लाइट अवेलेबल नहीं मिलती, इसलिए सुबह होने तक उसे सेफ रखने को कहती है। शान सफीना को होटल के कंस्ट्रक्शन साइट के अंदर छुपा देता है क्योंकि वहाँ कैमरे नहीं होते। दोनों रात भर वहीं छुपे रहते हैं। सुबह होने पर शान सफीना के लिए कुछ खाने के लिए लेने जाता है। एयरपोर्ट पर लिपिका उसे फ़ोन कर अपने आने के बारे में बताती है। तब उसे पता चलता है कि उसका फ़ोन हैक हो गया, कोई उन दोनों की बातें सुन रहा है। लिपिका शान को ये बात बताती है और सफीना को बचाने को कहती है। शान वहाँ से भागकर सफीना को बचाने जाता है, पर तब तक देर हो चुकी होती है। कोई उसे होटल की ऊपरी मंजिल से नीचे फेंक कर मार डालता है। उसे मरा देख शान सदमे में आ जाता है। बांग्लादेश की पुलिस सफीना की मौत को झूठे तरीके से आत्महत्या करना बताती है।
यहाँ से कहानी दो साल आगे बढ़ जाती है, जहाँ शान अब शिमला के होटल का Night Manager होता है। उसे देखकर समझ आता है कि सफीना की मौत वो भुला नहीं पाया है। होटल में नाइट शिफ्ट के दौरान उसका कलीग उसे शैलेंद्र रुंगटा के बारे में बताता है कि आज वो वीआईपी अपने चॉपर से यहाँ लैंड कर रहा है। उसे एक पैकेट देने को कहता है। फिर एंट्री होती इस वेब सीरीज़ के मेन खलनायक शैलेंद्र रुंगटा की, जिसका रोल अनिल कपूर ने किया है। उसे थोड़ी देर देखने के बाद शान आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है, उसका दिमाग घूमने लगता है। वह खुद को संभालते हुए उसके पास जाता है और इस फेमस डायलॉग से वेलकम करता है जो आपने ट्रेलर में सुना होगा। Welcome to the Night Flower Resort sir, my name is Shaan Sengupta, I am the night manager at your service. और इसी के साथ फर्स्ट एपिसोड खत्म होता है।